Hi everyone, welcome to Home's Kitchen. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ होली की स्पेशल dessert गुजिया की recipe. गुजिया में हम ना ही मावा यूज़ करेंगे और ना ही चाशनी बनाएँगे। बिना चाशनी के, बिना मावा के हम गुजिया बनाकर तैयार करेंगे। बेहद ही टेस्टी डिलीशियस हमारी गुजिया बनकर तैयार होगी। खाकर कोई बता नहीं पाएगा कि आपने इनको बिना मावा के, बिना चाशनी के बनाया है और घर पर बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं इस मज़ेदार सी recipe को बनाना। गुजिया बनाने के लिए हमें चाहिए होगा मैदा। तो मैंने यहाँ पर दो कप मैदा लिया है। चौथाई teaspoon नमक डालेंगे। नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही नमक हम इसमें डालेंगे। मिक्स करेंगे बढ़िया से। अब हमने इसमें डालना है moyan, ताकि हमारी जो गुजिया है वो खस्ता बने। उसके लिए मैंने लिया है ऑयल। मैंने यहाँ पर एक तिहाई कप ऑयल लिया है। आप Desi ghee भी यूज़ कर सकती हैं। आप ऑयल डालकर बढ़िया से मैदा में ऑयल को मिक्स कर लेंगे। गुजिया को खस्ता बनाने की ये सबसे इम्पोर्टेंट ट्रिक है। moyan हमने ज़रूर से डालना है, चाहे आप Desi ghee डालें या फिर ऑयल डालें। ऑयल को मैंने मैदा में मिक्स कर लिया है। काफ़ी सारा मॉइस्चर मैदा में आ गया है और ये देखिए अच्छे से ये बाइंड भी हो रहा है। अब हमने इसमें डालना है sugar powder, क्योंकि हम बिना चाशनी के ये गुजिया बनाएँगे, इसलिए मैंने यहाँ पर एक तिहाई कप sugar powder लिया है। शुगर को पीस कर उसका पाउडर मैंने बना लिया है। आप बूरा भी यूज़ कर सकते हैं। अब अच्छे से इसको भी हमने मिक्स कर लेना है। sugar powder को मिक्स करने के बाद एक डो हमने बनाकर तैयार करना है। तो डो बनाने के लिए मैंने पानी ले लिया है। मैंने पानी नॉर्मल लिया है, ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा पानी है और ना ही गर्म है। पानी थोड़ा-थोड़ा सा करके डालेंगे और साथ के साथ मिक्स करते रहेंगे। एकदम से बहुत सारा पानी नहीं डालना है, नहीं तो हमारा डो जो है वो काफ़ी पतला हो जाएगा। ज़्यादा सॉफ्ट डो से गुजिया खस्ता नहीं बनेगी। गुजिया को खस्ता बनाने के लिए हमने डो थोड़ा टाइट ही लगाना है। तो ये देखिए डो हमारा बनकर रेडी हो चुका है और इसको बनाने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा आधा कप पानी ही लगा है। अब 10 से 12 मिनट का हमने डो को रेस्ट देना है ताकि डो बढ़िया से सेट हो जाए। तब तक हम गुजिया के लिए स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम गुजिया बिना मावा के बनाएँगे। मेरे पास 6 से 7 gulab Jamun है जिनका यूज़ मैं गुजिया की स्टफिंग बनाने में करूँगी। आप gulab Jamun की जगह पे मावा ले सकते हैं या फिर मलाई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मलाई हमने फ्रेश ही यूज़ करनी है, पुरानी मलाई नहीं लेनी है। अब जो मैंने gulab Jamun लिए हैं उनको बढ़िया से मैश कर लेंगे, बिल्कुल बारीक हम इनको कर लेंगे। Gulab Jamun मैश करने के बाद हम लेंगे एक पैन और इसमें डालेंगे एक tablespoon Desi ghee. अगर आप Desi ghee यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। Desi ghee को मेल्ट होने देते हैं, गर्म होने देते हैं। तो साथ में ही मैंने यहाँ पर सूजी भी ली है। सूजी का यूज़ भी हम स्टफिंग बनाने में करेंगे। यहाँ पर मैंने आधा कप सूजी ली है।
मैंने बारीक वाली सूजी ली है, अगर आपके पास मोटे वाली सूजी है तो उसको मिक्सी में ग्राइंड करके बारीक कर लें। तो ये देखिए घी गर्म हो गया है, अब हम इसमें सूजी डाल देंगे। अब लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर सूजी को हमने हल्का सा कलर चेंज हो जाने तक भून लेना है। हमने सूजी को गोल्डन नहीं होने देना है। सूजी को ओवर कुक करने से इसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। सूजी को वाइट रखने से एकदम मावा वाला टेस्ट स्टफिंग से आएगा, खाकर पता ही नहीं चलेगा कि हमने गुजिया को बिना मावा के बनाया है। तो सूजी हमारी पक चुकी है, हल्का सा कलर चेंज मैंने इसका किया है, बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं किया है। अब कुछ Dried fruits हम इसमें ऐड करेंगे। Dried fruits में मैंने यहाँ पर लिया है दो tablespoon चॉप्ड काजू, दो tablespoon ही चॉप्ड बादाम मैंने लिए हैं, तीन tablespoon डेसिकेटेड कोकोनट। आप अपनी चॉइस से कोई भी Dried fruits इसमें ऐड कर सकते हैं। सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम मैंने इस स्टेज में लो कर दिया है। Dried fruits को मिक्स करने के बाद डालेंगे gulab Jamun जो हमने मैश करके रखे हुए थे। अब gulab Jamun को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम मैंने लो ही रखा हुआ है। जब तक ये मिक्स नहीं होते तब तक हम इसको पकाते भी रहेंगे, लेकिन लो फ्लेम पर पकाना है, मीडियम या हाई फ्लेम नहीं करनी है, नहीं तो स्टफिंग जल जाएगी। तो ये देखिए gulab Jamun को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है, सभी चीज़ें अच्छे से घुल मिल भी गई हैं। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और स्टफिंग का ठंडा होने का वेट करेंगे। जब स्टफिंग थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी तो हम इसमें कुछ मीठा ऐड करेंगे। मीठा बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमने इसमें gulab Jamun डाले हुए हैं, ऑलरेडी gulab Jamun मीठे होते ही हैं। बस दो tablespoon ही मैं इसमें sugar powder ऐड करूँगी। दो tablespoon काफ़ी रहेगा मीठा इसमें, लेकिन हमने मीठा स्टफिंग के पूरी तरह से ठंडा होने के बाद ही ऐड करना है। अगर हम गर्म स्टफिंग में मीठा ऐड करेंगे तो स्टफिंग काफ़ी गीली हो जाएगी, चीनी अपना पानी रिलीज करके इसको गीला कर देगी। sugar powder को मैंने मिक्स कर दिया है और ये देखिए स्टफिंग हमारी गीली नहीं हुई है, बस हल्का सा मॉइस्चर इसमें है। जब तक हमने स्टफिंग बनाई तब तक डो का भी रेस्ट हो चुका है। अब थोड़ा सा इसको गूंथ कर हम गुजिया बनाना शुरू करते हैं। अब डो में से थोड़ा सा डो लेंगे और इसकी बॉल बना लेंगे। डो हमने बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, जितनी हम रोटी बनाते हैं उससे भी कम डो हमने लेना है। अब सरफेस पर रखकर हमने इसको बेल लेना है। ना ही बहुत ज़्यादा मोटा बेलना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखना है। मैं बेल कर आपको इसकी थिकनेस भी दिखाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इतनी सी थिकनेस हमने इसकी रखनी है। इससे ना ही मोटा रखना है और ना ही पतला रखना है। अब गुजिया बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है गुजिया मोल्ड। सबसे पहले तो हम मोल्ड को घी या ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि गुजिया निकालने में प्रॉब्लम ना आए। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब मोल्ड के ऊपर रखेंगे रोटी जो हमने बेलकर तैयार की हुई है। अच्छे से इसको सेट कर लेना है। अब इसमें डालेंगे स्टफिंग। तो स्टफिंग हमने ना ही बहुत ज़्यादा डालनी है और ना ही कम रखनी है, पर इतनी ज़रूर रखनी है कि गुजिया खाने में अच्छी लगे, टेस्टी लगे।
एक कटोरी में मैंने पानी लिया है। गुजिया के कॉर्नर पर हमने इस तरह से पानी लगाना है ताकि इजीली ये चिपक जाए, खुले ना जब हम इसको फ्राई करें। अब पानी लगाकर बड़े ही ध्यान से हम मोल्ड को बंद कर देंगे और जो ये एक्स्ट्रा डो है उसको इस तरह से निकाल देंगे। अच्छे से हमने इसको एक बार प्रेस कर लेना है ताकि इसके कॉर्नर बढ़िया तरीके से चिपक जाएँ। तो ये देखिए, एक गुजिया की स्टफिंग मैंने कर ली है, बाकी गुजिया की भी सेम तरीके से स्टफिंग करके तैयार कर लेंगे। स्टफिंग करने के बाद हम इनको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए यहाँ पर हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। ऑयल को मैंने अच्छे से गर्म होने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। अब एक एक करके इसमें गुजिया डालेंगे इस तरह से। जब गुजिया को फ्राई होते हुए 30 से 40 सेकेंड्स हो जाएँगे तो हम गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर देंगे और इनको हल्के हल्के से चलाते हुए फ्राई करेंगे। बढ़िया सा गोल्डन कलर आ जाने तक हमने गुजिया को फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये गुजिया बनकर तैयार होंगी और बहुत सारी चीज़ें भी इनको बनाने के लिए नहीं चाहिए। सिंपल तरीके से, सिंपल इंग्रेडिएंट से आप इनको बनाकर तैयार कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा टाइम भी आपको नहीं लगेगा इनको बनाने में, क्योंकि हमने इनको बिना चाशनी के बनाया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बढ़िया सा गोल्डन कलर हमारी गुजिया का आ गया है। अब हम इनको निकाल लेते हैं प्लेट में और दूसरा तीसरा बैच भी सेम तरीके से फ्राई करके तैयार कर लेना है। तो बस गुजिया बनकर हो गई है तैयार। आप भी मेरे तरीके से ये recipe इस होली पे ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद ये recipe आने वाली है। तो फ्रेंड्स, आप भी ये recipe बनाना, खाना और कैसी आपको मेरी आज की recipe लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे एक और नई recipe के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय।